Hey hello students and friends, welcome to this video. So friends, आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के का बायोलॉजी का में एक क्वेश्चन है जो है के स्टोन सेतु क्या स्पीसीज क्या होता है, के स्टोन स्पीसीज क्या होता है। तो आइए इसको देखते हैं के स्टोन स्पीसीज क्या होते हैं। तो देख लेते हैं के स्टोन स्पीसीज ऐसे जीव जिनको किसी स्थान या वातावरण से हटा देने पर वहाँ शाकाहारी या किसी जीवों की संख्या में वृद्धि हो जाती है, जिससे वहाँ असंतुलन उत्पन्न हो जाता है, असंतुलन उत्पन्न हो जाता है। तो उस हटाए हुए जीव को के स्टोन स्पीसीज कहते हैं। मतलब मान लीजिए कोई ऐसा वातावरण है जहाँ किसी जीव को हटा देने पे वहाँ किसी शाकाहारी जीव या किसी जीव की संख्या में वृद्धि हो जाती है और उस स्थान पर असंतुलनता उत्पन्न हो जाती है, तो जो जीव हट गए हैं उनकी कमी से जो जो संख्या वृद्धि हो रही है तो उन जीवों को के स्टोन स्पीसीज कहेंगे। तो आइए इसको चित्र के माध्यम से समझते हैं, हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। तो शेर को जंगल का जंगल से निकाल दे, देने या हटा देने पर वहाँ शाकाहारी जीवों की संख्या में वृद्धि हो जाती है, जैसे कि खरगोश, बकरी, गाय इत्यादि की वृद्धि हो जाती है। तो शेर को इस अवस्था में स्टोन के स्टोन स्पीसीज कहेंगे। जैसे कि आइए चित्र के माध्यम से देख लेते हैं। जैसे कि ये देखते हैं ग्रास है, तो ग्रास को खरगोश या बकरी, ईटी वगैरह खाएंगे और उसको क्या खाएंगे, सियार वगैरह, भेड़िए, कुत्ते खाएंगे और उनको कौन खाएगा, शेर। तो मान लीजिए अगर क्या होगा, शेर ख़त्म हो जाएगा या मर जाएगा या उस स्थान से उसकी उनकी स्पीसीज ख़त्म हो जाएगी, तो ग्रास की वृद्धि होगी, ग्रास की वृद्धि होगी और तो उसके बाद क्या होगा, हमारे जो शाकाहारी जीव हैं जैसे खरगोश, बकरी, गाय, भैंस, इनकी वृद्धि बहुत अधिक हो जाएगी। फिर इनको कोई खाने और मारने वाला नहीं रहेगा, तो वहाँ अधिक जनसंख्या हो जाएगी या फिर वहाँ पे ग्रास और जो हर्ब्स वगैरह हैं, झाड़ियाँ वगैरह हैं, उनकी संख्या विलुप्त हो जाएगी और ऐसे होते होते वहाँ सूखा पड़ सकता है। तो इस स्थिति में जो शेर को हटा दिए गए हैं तो वहाँ शेर को कहते हैं कि stone species. So friends, thank you for watching this video. Please subscribe, like and share. Thank you. जय हिंद।